नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज नेट पर टूटे मैं जावेद अंसारी मैं मौदूद हूँ रीवा के संजय गांधी में यहां पर ब्लैक फंगस जी हां ब्लैक फंगस के लगभकतेई से 24 मरीज एड्मिट हैं हमारे पास यहां से मौदूद हैं सुरेद मुपाची जी जो इस फंगस की पूरी गतविदियों पर लगतार नजर रखे हुए हैं यहां कि वह इंचार्ज हैं हम सीरे उनीं से बात करते हैं ये ब्लैक फंगस की आज की तरीक में क्या पोजिशन है और किस तरीके से आज की तरीक में आपके इस तितियां है आज तक हमारे मिलतर माइकोसिस वार्ड में जो ब्लैक फंगस को वार्ड है उसमें 23 मरीज भरती है उन में से दो मरीजों की आईशू में एक दो दिन में पिछला डेथ हुई है और आई आई बालों ने काम किया आई वालों ने चूकी उसमें इंवॉल्मेंट आई का हो चुका था आई बाल का मरीज को ब्लाइबनेस हो गया था दिखाई नहीं दे रहा था और इसको निकालना ज़रूई था तो मरीज के कंसेंट रेने के सहमति लेने के बाद राइट आई बॉल निकाल दिया गया और मरीज के लिए अच्छा है क्योंकि इस डिसीज में मेडिकल ट्रीटमेंट के साथ सा जरीवी चाहिए जहां भी फंगस है जहां भी नेक्रोज टिशू है उनको जल्दी से जल्दी निकालना निकाला जाना चाहिए यह बात सुनके दर्शकों के मन में कुछ सुकता होगी सर की जैसे कि आपने आख निकाल दी तो क्या दूसरी आख से उसको मरीज को दिखाई द या उसको दिखाई देना बन मुक्स छहां नहीं है तो इसे बिलकुर जे रोग जहां जहां रहता है कि जहां-जहां रहता है फंगस है वहां हमको profession यहां पर से अस्पताल से भग गया दूसरा ने मना कर दिया ओप्रेशन करानी के लिए तो इसको क्या क्या क्या, Whereness की कमी आपको एंसापते? एक तुर ऐरनेस की कमी तो पहला हई है, दूसरा मेरे जो अपना मत महिंसे जो आ रहा है कि मरीज अभी थुड़ा सा डर रहा, वो रोग सुर्ि नहीं समझ पा रहा हैं रोग को समझ ईससे नहीं समझ पा रहा है कि इसको मेडिकल और सजकल दोनों ट्रीटमेंट करने से उसको ज्याधा फायदा हुगा वह समच रहा है कि साथ सको यह दियुस द्लाइडन का सोचना होगा, यह मेरा मानना है. अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकन दबाएं. और देखते रहें न्यूज नेटवर्क टुडे.